नमश्कार शराब घोटाला पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुना होगा दो साल से BJP की सारी एजन्सीज कई रेड मार चुकी हैं कई लोगोंको गिरफतार कर चुकी हैं लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेर फेर कहीं नहीं मिला कहीं से एक भी पैसा नहीं मिला अगर भृष्टाचार वाकई हुआ है तो इतने करोडों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई ये है कि किसी तरह का कोई भृष्टाचार हुआ ही नहीं अगर होता तो पैसा भी मिलता ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है किसी के में खिलाफ कोई सबूत नहीं है कुछ साबित नहीं हो रहा खुले आम गुंडागर्दी चल रही है किसों को भी पकड़ के जेल में डाल दो अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है मेरी सबसे बड़ी संपत्ती मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है जूटे आरोब लगा के फरजी समन भेज के ये मुझे बदनाम करना चाहते है मेरी इमानदारी पे चोट करना चाहते है इन्होंने मुझे समन भेजे हैं मेरे वकीलों ने मुझे बताया है कि ये समन गैर कानूनी है क्यों गैर कानूनी है ये मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानूनी है लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानोनी है क्या मुझे एक गैर कानोनी समन का पालन करना चाहिए अगर कानूनी रूप से सही संबन आएगा तो मैं पूरा सही उप करूँगा बीजेपी का मकसद जाच करना तो है इनका मकसद तो लोकसभा चुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है ठीक लोकसभा चुनाव के पहले इनने मुझे संबन भेजा है क्यों इस जाच को चलते दो साल हो गए अभी ठीक लोकसभा चुनाव के पहले मुझे क्यों बुलाया जा रहा है पहले क्यों नहीं बुलाया CBI ने मेरे को आठ महीने पहले बुलाया था मैं CBI में गया था उनके सारे जवाब भी दिये थे लेकिन अब ये लोग ठीक लोग सबह चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे हैं तो बीजेपी का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है इनका मकसद है पूछताच के बहाने केजरीवाल को बुला लो और उसे गिर्फतार कर लो ताकि मैं लोग सबह चुनाव में प्रचार ना कर पहूँ आज बीजेपी ब्रश्चाचारियों को नहीं पकड़ रही बलकि खुले आम E.D. और C.B.I. का इस्तिमाल करके दूसरी पार्टियों के नेताओं को तोड़के बीजेपी में शामिल करवानी के काम किया जा रहा है एक नहीं, दो नहीं, कितने उधारन है जहां किसी पार्टी के नेता के खिलाफ E.D.I. C.B.I. के मामले चल रहे थे या उन पे गंभीर आरोप लगे वे थे जैसी वोनेताओं बीजेपी में शामिल हुए उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए तो जो इनकी पार्टी जॉइन कर लेता है उसके सारे मामले रफा-दफा कर दिये जाते है जो इनकी पार्टी में नहीं जाता वो जेल जाता है आज मनीज सिसोधिया, संजे सिंग और विजयनायर इसलिए जेल में नहीं है कि उन्होंने ब्रष्टाचार किया है वो इसलिए जेल में है क्योंकि उन्होंने बीजेपी में शामिल होने से इंकार कर दिया है आज हम BJP का मुकाबला क्यों कर पा रहे हैं क्योंकि हमने कोई ब्रष्टाचार नहीं किया अगर हमने जरा सा भी गलत काम किया होता तो दूसरे ब्रष्टाचारी नेताओं के तरह आज भी हम BJP में शामिल हो चुके तो होते आज तक इस तरह देश के इमानदार नेताओं को ज बहुत गलत है इसे रोकना होगा मैं हमेशा देश के लिए लड़ा हूं मेरा तन मन धन देश के लिए है मेरी एक-एक सांस देश के लिए है मेरी खून की एक-एक बूंद देश के लिए है मेरे शरीर का एक-एक कत्रा देश के लिए समर्पित है हमें मिलके देश को बचाना मैं पूरी जी जान से इनके खिलाफ लड़ रहा हूँ, आपका साथ चाहिए आपका साथ लड़ रहा हूँ, आपका साथ चाहिए